आज हम बात करेंगे अहिफेन के बारे में, जो कि एक मदकारी होता है तथा यूपी, बिहार, बंगाल वाले एरिया में ज़्यादा पाया जाता है। सबसे पहले हम इसके मॉर्फोलॉजी के बारे में बात करें तो यह वर्षायु शूप है, अर्थात कि यह तीन से चार फीट ऊंचा होता है और इसे पोस्ता कहते हैं। अब इसकी जो कांड होती है उसके बारे में बात करें तो यह सिंपल होती है, इसमें शाखाएं बहुत कम होती हैं और यह स्निग्ध होती है। उसके पश्चात हम बात करें इसके पत्र के बारे में, जैसा कि हम चित्र में देख पा रहे हैं कि यह लंबा होता है और कई सारे पत्र इस पर होते हैं और यह डेंटेड होता है। डेंटेड का अर्थ कि यह इस तरीके से कटा फटा और खंडित होता है। उसके बाद में हम बात करें इसके पुष्प के बारे में, तो हम जैसे देख पा रहे हैं यहाँ पर श्वेत, बैंगनी या रक्तवर्ण के पुष्प इसके हो सकते हैं। फिर हम इसके फल के बारे में बात करें तो यह छोटे अनार के समान दिखाई देते हैं, जैसा कि हम चित्र में देख पा रहे हैं, और इसे डोडा कहते हैं। क्या कहते हैं? डोडा। उसके बाद में इसके फल के छिलके को क्या कहा जाता है? पोस्त कहा जाता है। मतलब कि जो पूरा प्लांट है उसे पोस्ता कहा जाता है और इसका फल जो है उसके छिलके को पोस्त कहते हैं और पूरे फल को डोडा। उसके पश्चात में हम बात करें इसके बीज के बारे में, तो जैसा कि हम देख पा रहे हैं माइक्रोस्कोपिक में भी हम इसे देख पा रहे हैं और यहाँ पर हम दो कलर के बीज देख पा रहे हैं, श्वेत और कृष्ण, जिन्हें कि पोस्त दाना कहते हैं, क्योंकि छिलके को पोस्त कहा तो उसके अंदर जो है उसे पोस्त दाना कहते हैं और उसके अलावा इसे खसखस भी कहा जाता है। यहाँ पर अब हम लास्ट डायग्राम में देख सकते हैं कि एक फल है जिस पर चीरा लगाया हुआ है। तो यह प्रोसेस क्या होती है इसको समझें तो कच्चे फल के चारों ओर सायंकाल गहरे चीरे लगाकर छोड़ देते हैं और उनसे जो दूध के समान निर्यास निकलकर जम जाता है उसे प्रातःकाल at the time of morning खुरच कर सुखा लिया जाता है और यही निर्यास अफीम कहलाता है। अब इसका जो पार्ट यूज्ड है वो भी हम यहीं से समझ लेंगे कि यह जो निर्यास है, फल का निर्यास है, वही इसका यूज़फुल पार्ट होता है। अब हम बात करते हैं इसके मीनिंग को और इसके पर्यायों के बारे में। तो सबसे पहले हम इसके मीनिंग को देखें तो यह होता है आहंती मारयति इति अहि, मतलब कि जो सही तरीके से नहीं लिया जाए तो यह मृत्युकारक हो सकती है, शीघ्र मृत्युकारक हो सकती है। तो इस तरीके से अहिफेन जो कभी भी प्रयोग करें तो उसे एक सम्यक प्रकार से प्रयोग करना अत्यंत आवश्यक होता है।
अब उसके पर्यायों के बारे में हम बात करें, जिन्हें हम इसके पूरे हिंदी नाम से ध्यान रखेंगे, जो कि हमने पहले की ड्रग्स में भी किया था। तो यहाँ पर हम इसको अहिफेन लिखते हैं, तो अ से हम याद रखेंगे अफूक, और उसके बाद में जो है फेन, तो फेन मतलब कि झाग बहुत सारे हो जाएंगे, तो झाग अगर ज़्यादा हो जाएंगे तो वहाँ पर वात होगा, और वात क्या है, वह खसखस की साउंड उत्पन्न करेगा। तो इस तरीके से हम इनडायरेक्टली ही सही इसे याद रख सकते हैं कि इसे खसखस भी कहा जाता है। अब इसके क्लासिफिकेशन के बारे में तो हमने पहले भी देखा था कि जब क्लासीफाई करते हैं तो वहाँ पर हम हिंदी नाम को दो भागों में तोड़ देते हैं, तो अही और फेन। तो फेन से याद रखेंगे, तो फेन किसके होंगे, तो राज के फेन होंगे। क्या ध्यान रखना है, फेन किसके हैं, राज के, राजा के, इस तरीके से। तो यहाँ पर राजनिघण्टु ने इसे उपविष की श्रेणी में रखा है। अब हम बात करें रसपंचक के बारे में, तो रसपंचक में सबसे पहले हमने ऐसा देखा था कि कॉमन जो रसपंचक है वो ध्यान रखना है, जो कि रस है कटु तिक्त, उसके पश्चात में गुण लघु रुक्ष, फिर वीर्य होगा उष्ण और अंत में विपाक होगा कटु। तो अब यहाँ पर थोड़ा सा परिवर्तन हम कर देते हैं हमेशा की तरह, और वह परिवर्तन कैसे हम ध्यान रखते हैं, तो जो हम नाम को तोड़ा था गण में उसको पुनः तोड़ते हैं। तो यहाँ पर फेन को दो भागों में तोड़ देंगे और पीछे का न बचेगा। तो अब न से ध्यान रखें कि नहीं है, तो क्या नहीं है, तो आगे है फे, तो फ जो होता है वो क की तरह होता है, और जो रसपंचक होता है उसमें क से दो शब्द आते हैं, एक तो कटु और कषाय। तो यहाँ पर हम कटु जो पहले से है उसको चेंज कर कर यहाँ पर कषाय रख देंगे। तो इस तरह से इसका नया रस जो हो जाएगा वह होगा तिक्त और कषाय। उसके पश्चात में हम गुण हैं उनमें जो है यह एक प्रकार का विष है जो कि उपविष की श्रेणी में आता है। तो यहाँ पर इसके विष के अकॉर्डिंग कुछ गुण होंगे, वह है कि सूक्ष्म, व्यवायी और विकासी। इसको हम सीधे याद रखें, सूक्ष्म, व्यवायी और विकासी, बाकी सभी चीज़ें सेम हैं। और प्रभाव अगर हम यहाँ पर ध्यान रखें तो हमने पहले देखा था कि यह मदकारी है, तो इसका मादक प्रभाव हमें देखने को मिलता है। अब हम अहिफेन की वेराइटीज़ के बारे में बात करते हैं। तो इसकी वेराइटीज़ चार होती हैं। तो चार वैरायटी, जैसे इसका नाम भी अहिफेन, चार शब्दों से मिलकर बना हुआ है, ऐसे याद रखें कि इसकी चार वैरायटीज़ हैं। तो सबसे पहले हम बात करें तो श्वेत, पीत, कृष्ण और लास्ट में चित्र। तो इसे ऐसे याद रख सकते हैं कि जैसे वात पित्त कफ दोष हम पढ़ते हैं तो उनके सिम्टम्स क्या होते हैं, वात में तो काला हो जाता है, फिर उसके बाद में पित्त में पीत हो जाता है, और कफ में श्वेत हो जाता है। तो इस तरीके से तीनों कलर तो हमने याद कर लिए। अब इन कलर्स का क्या करेंगे हम, चित्र बनाएंगे, चित्र बनाएंगे इन कलर्स से। तो इस प्रकार से चार वेराइटीज हम ध्यान में रख सकते हैं। अब ये अलग-अलग वैरायटी अलग-अलग कार्य करती है। जो श्वेत होती है वह जारण का काम करती है, जो पीत होगा वो मारण का काम करेगी, जो कृष्ण है वह धारण का काम करेगी और जो चित्र है वह सारण का काम करेगी। तो इसे कैसे याद रखें, तो सबसे पहले शुरू करते हैं चित्र से। तो चित्र कैसे बनता है, किसी का भी सार निकाला जाता है, ठीक है, मतलब कि आ, कलर बनाना है तो किसी पुष्प से या किसी जगह से केमिकल से सार भाग लिया जाता है और उससे कलर बनता है और फिर हम चित्र बनाते हैं। उसके पश्चात में कृष्ण के बारे में बात करें तो कृष्ण में धारण, तो धारण कैसे, तो भगवान श्री कृष्ण सबको धारण किए हुए हैं। उसके पश्चात पीत, तो कोई चीज़ अगर हम पी लेंगे, जैसे अहिफेन विष है तो इसे पी लेंगे तो क्या हो जाएगा, मृत्यु हो जाएगी। तो ऐसे ध्यान रखें मारण। उसके पश्चात में हम श्वेत से जारण कैसे याद रखें, तो श्वेत मतलब कि कफ प्रकृति वाला, और उसमें क्या है, जारण नहीं होता है, मतलब कि जो जीर्ण होता है ना आहार वह ढंग से नहीं होता है। तो इस तरीके से जारण हम यहाँ पर ध्यान में रखेंगे। और जो धारण है वह रसायन का काम करता है, हम समझ भी सकते हैं कृष्ण जी तो रसायन का काम करेगा। उसके पश्चात में हम देश भेद से अहिफेन के भेदों के बारे में बात करें तो वह भी चार होते हैं। इसकी ट्रिक है बट पारसी, तो इसे याद रखें बट पारसी, तो बी से भारत, फिर यू से यूरोपीय, फिर उसके बाद में टी से तुर्की और लास्ट में पारसी से पारसी हम यहाँ पर ध्यान में रख सकते हैं। अब हम बात करते हैं इसके बॉटनिकल नेम, फैमिली और इसके केमिकल कंपोजिशन के बारे में। सबसे पहले हम इसके बॉटनिकल नेम के बारे में बात करें जो कि है Papaver somniferum. तो हम इसके नाम में देखें कि इसमें फेन वर्ड आता है, तो फेन हम कैसे होते हैं, बच्चे किसके फेन होते हैं, तो पापा के फेन होते हैं। तो इसे याद रखें कि पेपेवर। उसके बाद में हम ध्यान रखें कि सोमनीफेरम, तो जो यह क्या है, एक मादक द्रव्य है, तो इससे क्या आएगा, सो, सो से याद रखें कि सोते ज़्यादा है, तो सोमनीफेरस। अब उसके बाद में हम बात करें इसकी फैमिली के बारे में, तो उसे सीधे याद रख सकते हैं पेपेवरेसी, इसके नाम से ही। और उसके बाद में हम इसके केमिकल कंपोजिशंस के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले हम इसमें उपस्थित प्राइमरी एल्कलॉइड्स के बारे में बात करते हैं। तो प्राइमरी का मतलब जो मुख्य रूप से होते हैं। तो इसकी ट्रिक है कि प्राइमरी मतलब कि पहले पहले जब हम अहिफेन को लेते हैं तो क्या होता है, पहले लेते हैं तो मन ठीक होता है। तो ये ट्रिक है मन ठीक, तो एम एन और टी सी। तो एम से हम ध्यान रखेंगे मॉर्फिन जो कि पाँच से बीस प्रतिशत होता है। फिर उसके बाद में एन से नार्कोटिन, उसके पश्चात में ठीक से टी से थेबीन और अंत में सी से कोडीन को हम यहाँ पर ध्यान में रखेंगे। और जो अंत का कोडीन है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। आगे जो सेकेंडरी और इनर्ट हम पढ़ेंगे उनमें भी कोडीन होगा। अब उसके बाद में हम बात करते हैं सेकेंडरी के बारे में। तो यहाँ पर ट्रिक है मन ठीक, तो उसका पहला और लास्ट वाला उठाएंगे तो उसमें से जो एम है तो सेकेंडरी है तो उसमें एपो लग जाएगा और एपोमोर्फिन हो जाएगा, और अंत में जो सी है तो कोडीन है उसकी जगह हम एपोकोडीन यहाँ पर कहेंगे। अब हम इनर्ट के बारे में बात करें तो वहाँ इनर्ट से इन लग जाएगा इसमें, तो यहाँ पर ओपियोनिन, मेकोनिन आदि यहाँ पर हम ध्यान में रखेंगे। उसके पश्चात में हम एसिड्स के बारे में बात करें तो जो पहले मेकोनिन देखा था तो उसी से मेकोनिक एसिड होगा और उसके अलावा लैक्टिक एसिड यहाँ पर होगा। तो इस तरीके से हम इसके केमिकल कंपोजिशन को समझ सकते हैं। अब हम इसके उपयोग के बारे में बात करें तो यह मेनली तो हम समझ ही सकते हैं कि मादक का काम करता है, तो यह एनाल्जेसिक के रूप में वर्क करता है, पेन को कम करता है। उसके अलावा यह एंटी डायरेटिक का भी काम करता है, काफ़ी अच्छा जो है डायरिया को कम करने में यूज़फुल होता है। बट हम इसे constipation के समय यूज़ नहीं करें क्योंकि यह इसको और बढ़ा देगा। अब हम इसके योग के बारे में बात करें तो इसकी ट्रिक है कि अहिफेन दुग्ध महानिद्रा कर आकर। क्या है ट्रिक है? अहिफेन दुग्ध महानिद्रा कर आकर। तो इसमें सबसे पहले दुग्ध से दुग्धवटी ध्यान में रखेंगे, फिर उसके बाद में महानिद्राकर से जो है महा से हम महावात राज रस याद रखेंगे और निद्रा से निद्रोदयवटी हम यहाँ पर ध्यान में रखेंगे। अब कर से हम यहाँ पर कर्पूर रस को ध्यान में रखेंगे और अंत में आकर से आकर कर भादी वटी हम यहाँ पर ध्यान में रखेंगे। अब हम बात करें इसकी डोज के बारे में तो यहाँ पर हम इसे वन बाई फोर्थ गुंजा से एक गुंजा तक, मतलब कि बहुत ही कम मात्रा में यूज़ करते हैं। अब ये तो डोज है किसकी? शोधित अहिफेन की। यदि शोधित अहिफेन को भी ज़्यादा मात्रा में लिया जाए तो क्रमशः कुछ विषाक्तता के लक्षण आते हैं जो कि हैं। सबसे पहले तो क्या होगा कि वह तंद्रा में चला जाएगा, मतलब कि उसे पता नहीं चल रहा है कि क्या हो रहा है, है ना, माइंड अल्टर्ड हो जाएगा। धीरे धीरे फिर उसको निद्रा आने लगेगी, तो ये सेकंड स्टेज है। उसके बाद में वह संन्यास की कंडीशन में चला जाएगा, बिल्कुल स्टिफ पड़ा हुआ रहेगा। अब वह पड़ा हुआ है किंतु उसका दिमाग थोड़ा काम कर रहा है कि अब वो सोचेगा कि मैंने क्यों लिया ये, तो वह अवसाद में चला जाएगा और उसके पश्चात में वह अवसाद की वजह से श्वासावरोध होगा और उसकी मृत्यु हो जाएगी। तो इस तरीके से हम ट्रिक से इसको ध्यान में रख सकते हैं। उसके बाद में हम ये देखें कि इसमें नेत्र तारकाएं संकुचित हो जाती हैं, किंतु मृत्यु के कुछ मिनट पूर्व वह प्रसारित हो जाती हैं।
और जो अवसाद की कंडीशन आई थी वह लगभग चार से घं छः घंटों की अवस्था में आती है और जो मृत्यु की कंडीशन है वह लगभग छः से बारह घंटे में हो जाती है। अब अगर ऐसा हो जाता है, यह विष दे दिया जाता है, तो हम उसमें क्या करेंगे? तो सबसे पहले तो शोधन करेंगे, मतलब कि जो स्टोमक है वो वॉश करेंगे। तो ये तो नॉर्मल मॉडर्न की तरह कर सकते हैं, या फिर जो है रीठे के जल, सरसों या राई मिले गर्म जल से वमन करवा देंगे। उसके पश्चात में, क्योंकि क्यों करवाया इनसे, क्योंकि ये एंटीडोट है, जैसे कि रीठा हुआ, राई हुआ, उसके अलावा टोबैको भी इसका एंटीडोट होता है, तो कुछ नहीं तो टोबैको उस टाइम पे दिया जाए। और उसके बाद में हम जो हृदय है, क्योंकि ये हृदय को अवसादित करने वाला है, तो इसको हृदय को वापस दृढ़ करने के लिए कुछ मेडिसिन देंगे, जैसे कि कॉफ़ी हो गई, तो जनरली आसपास जो है सबसे पहले कॉफ़ी अगर मिल गई तो वो हमें दे देना चाहिए गर्म क्वाथ बनाकर, या फिर उसके अलावा मगर ध्वज रस जो कि मसल कॉन्ट्रेक्शन को बढ़ाता है, उसके अलावा जहर मोहरा जो कि मसल को पावर देता है। तो इस तरीके से इन चीज़ों को हम दे सकते हैं। उसके अलावा रोगी को सोने भी नहीं देना है, ठीक है, जब तक कि पूरा विष उतर ना जाए। अब हम अफीम के शोधन के बारे में बात करें तो अफीम को पानी में घोल लेते हैं और फिर कपड़े से छानकर आग पर गाढ़ा कर लेते हैं। उसके पश्चात में अदरक के स्वरस की 21 भावनाएं दी जाती है। तो अदरक कैसे ध्यान रखें, तो जो है अहिफेन, तो अ से शुरू होता है और यह भी अदरक भी अ से ही शुरू होता है, तो इस तरीके से हम इसे ध्यान में रख लेंगे।